तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ के प्रश्नावली 1.3 का क्वेश्चन नंबर एक को। क्वेश्चन नंबर एक में जितना भी सारे क्वेश्चन है इस वीडियो में आप लोग को सब बता देंगे। इससे पहले की वीडियो में आप लोग को प्रश्नावली 1.1 और 1.2 को कंप्लीट कर दिए हैं। अगर नहीं देखें तो उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दें, तो जाकर देख लीजिएगा। चलिए इस प्रश्नावली को हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कहा गया है कि निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। जितना भी आपको एक नंबर में छः को क्वेश्चन दिया गया है सबको क्या करना है, दस दशमलव रूप में लिखना है। उसके बाद उसको बताना है कि वह दशमलव प्रकार किस प्रकार का है। तो चलिए इसको हम भाग दे के पता करेंगे। तो देखिए ये छत्तीस बटे सौ है, तो ये हम क्या करेंगे, सौ से छत्तीस को भाग दे देंगे, सौ से छत्तीस को भाग दे देंगे। देखिए ये तो सौ बड़ा है यहाँ पर, ये छत्तीस छोटा है, तो भाग नहीं जाएगा, जीरो से भाग देंगे। तो चलिए जीरो से भाग देते हैं, तो जीरो से भाग देंगे तो जीरो आएगा। अब छत्तीस में जीरो किया तो कितना बचेगा, छत्तीस। अब यहाँ दशमलव देंगे तो यहाँ क्या बढ़ जाएगा, जीरो, तो तीन बार में कटेगा, सौ तिया तीन सौ है ना। अब फिर यहाँ घट के क्या बचेगा, साठ बचेगा। अब ये घटेगा नहीं, फिर जाएगा दशमलव बदलेगा जीरो, सौ छक छः सौ। अब ये पूरा पूरी कट गया है ना, इसका मतलब ये मेरा पूरा पूरी कट गया। कह सकते हैं कि ये में क्या है, ये वाला शांत है, यानी छत्तीस बटे सौ जो है दशमलव प्रकार क्या है, शांत है, यानी जीरो पॉइंट थ्री सिक्स यहाँ अतः करके लिख देंगे है ना, अतः जीरो पॉइंट थ्री शांत थ्री सिक्स ये क्या आ गया, शांत आ गया, शांत है है ना। ये जो भाग आया ना, ये वाला क्या आ गया, शांत हो गया। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा हम क्या है, एक बटे ग्यारह है, इसका मतलब हमको ग्यारह से भाग देना पड़ेगा एक को। चलिए हम भाग देते हैं। सबसे पहले जीरो से भाग जाएगा तो जीरो बार में जाएगा, एक बचेगा। अब यहाँ दशमलव देंगे तो यहाँ क्या बैठेगा, जीरो। अब तो भाग नहीं जाएगा दस से, सॉरी ग्यारह से, मतलब फिर और एक बार हमको जीरो से भाग देना पड़ेगा। कितना बचेगा, फिर दस बचेगा। दशमलव के बदले जीरो देंगे तो कितना हो जाएगा, सौ, ग्यारह नम निन्यानबे है ना, ग्यारह नम कितना हो गया, निन्यानबे। और घटेगा तो कितना बचेगा, एक बचेगा। देखिए हम ग्यारह से एक को भाग देना शुरू किए थे, लेकिन फिर ग्यारह से एक यहाँ पर आ गया है, इसका मतलब इसको हम यहाँ भाग देंगे नहीं। इसका मतलब और भी भाग देंगे ना तो मेरा कितना आएगा, जीरो पॉइंट जीरो नाइन, फिर जाएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन, फिर जाएगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन। इसका मतलब यह क्या होगा, इसका पुनरावृत्ति होगा। क्या होगा, पुनरावृत्ति। तो अतः हम यहाँ लिख देंगे कि अतः कि जीरो पॉइंट जीरो नाइन इस तरह जो कटेगा यह अनवसानी पुनरावृत्ति है, अनवसानी पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति है ना। ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप अंतिम लिख दीजिएगा। अब चलिए इसको हम भाग देते हैं पूर्णांक वाला को, पहले तोड़ लेते हैं। आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और एक कितना हो जाएगा, तैंतीस, तैंतीस बटे कितना हो जाएगा, आठ। ये तो आप लोग को तोड़ने के लिए आता होगा।
अब क्या करेंगे, इस आठ से हम लोग तैंतीस को भाग देते हैं। चलिए भाग देते हैं, चार बार में जाएगा, आठ चौक बत्तीस, बचेगा कितना, एक। यहाँ डेसिमल देंगे, जीरो देंगे, आठ एकम आठ, फिर दस में आठ गया कितना बचेगा, दो। फिर यहाँ दशमलव के बदले जीरो देंगे तो आठ दूनी सोलह, कितना बचेगा, चार। डेसिमल के बदले यहाँ पर जीरो देंगे, आठ पचे चालीस, ये तो पूरा पूरी कट गया है कि नहीं। अतः अतः इसका मतलब क्या गया, ये four point one two five, ये क्या है, ये शांत है। तो यहाँ क्या लिख देंगे, शांत। ऑप्शन आंसर आपका सही आंसर हो जाएगा। फोर्थ देखते हैं, तीन बटे तेरह, इसका मतलब हमको तेरह से डिवाइड करना पड़ेगा तेरह तीन को, तो यहाँ तीन को हम डिवाइड करेंगे तो देखिए पहले जीरो बार में भाग जाएगा तो कितना बचा, तीन। यहाँ दशमलव देंगे तो जीरो बैठेगा, तेरह दूनी छब्बीस, ये भाग टाइप का है, ये चार बचेगा, दशमलव के बदले फिर जीरो देंगे, तेरह तिरी उनचालीस, फिर कितना बचेगा, एक बचेगा, दशमलव के बदले जीरो। अब तो तेरह से भाग नहीं जाएगा दस, फिर यहाँ हम जीरो से भाग देंगे, जब भाग नहीं जाएगा तब जीरो से, तो फिर दशमलव के बदले जीरो, तेरह छः कितना हो जाएगा, अठहत्तर, सॉरी तेरह सत्तर इक्यानवे हो जाएगा, सात बार में जाएगा, तेरह सत्ती इक्यानवे, कितना बचेगा, नौ बचेगा, ये तो घट जाएगा। फिर दशमलव के बदले जीरो, नब्बे हो गया, तेरह छक अठहत्तर, अब कितना बचेगा आपका, दस में आठ तो दो और आठ में सात तो एक, बारह बचा, दशमलव बदले जीरो, एक सौ बीस, सत्तर, तेरह अठे, तेरह नौ एक सौ सत्रह, तो यहाँ नौ बार में जाएगा, तेरह नौ में एक सौ सत्रह, कितना बचेगा, तीन बचेगा। देखिए यहाँ तेरह से हम तीन को भाग देना शुरू किए थे, फिर तेरह से तीन आ गया, इसका मतलब ये क्या हो गया, यहाँ से फिर से रिपीटेड होगा, यानी two three zero seven six nine, फिर आएगा two three zero seven six nine, तो इसको लिख देंगे अतः two three, sorry zero point है, zero point two three zero seven six nine, अनवसानी पुनरावर्ती है ना, अनवसानी पुनरावर्ती है, अनवसानी पुनरावर्ती, ये आपका क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा, है ना। जो इस तरह से नहीं कटेगा ना, चलते रहेगा ना, इसको इस तरह से लिख देंगे अनवसानी पुनरावर्ती। अब देखिए ये हम लोग पाँच नंबर का भाग देते हैं, ग्यारह से हम लोग दो को भाग दे रहे हैं, जीरो बार में जाएगा, जीरो से भाग देंगे तो कितना बचेगा, दो। अब यहाँ दशमलव देंगे तो जीरो बैठ जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, फिर यहाँ कितना बचेगा, नौ बचेगा, दशमलव बदले जीरो, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, अब कितना बचेगा फिर दो। देखिए हम ग्यारह से यहाँ दो को भाग देना शुरू किए थे, फिर मेरा यहाँ दो बच गया, इसका मतलब फिर से मेरा वन एट, फिर वन एट, इस तरह से रिपीटेड होते रहेगा। तो ये भी क्या हो जाएगा, अतः जीरो पॉइंट वन एट अनवसानी पुनरावर्ती है, अनवसानी पुनरावर्ती।
पुनरावर्ती। ये अब क्या हो गया, आपका आंसर हो गया। लास्ट क्वेश्चन है 400 से भाग देना है 329 को, है ना। 300 कितना देना है, 329 को। तो देखिए 400 बड़ा है और 329 छोटा है, तो क्या करेंगे हम, पहले जीरो से भाग देंगे। जीरो से भाग देंगे तो क्या आएगा, जीरो, कितना बचेगा 329 का 329, यहाँ दशमलव देंगे तो यहाँ जीरो बचेगा। अब देखिए 400 से भाग दे रहे हैं, यहाँ 3200 है, 400 से पहाड़ा 8 बार पढ़ेंगे तो आठ सौ के बत्तीस सौ आ जाएगा, है ना, बत्तीस सौ आ गया। अब कितना बचेगा, जीरो का जीरो बचेगा, नौ का नौ, ये तो बत्तीस कट जाएगा, दशमलव के बदले जीरो, यहाँ नौ सौ हो गया, यहाँ चार सौ से भाग देंगे, चार दूनी आठ सौ, कितना बचेगा, एक सौ बचेगा। आप देखिए यहाँ दशमलव के बदले फिर जीरो देंगे तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार। आप चार सौ से भाग देंगे फिर दो बार में कटेगा, चार दूनी आठ सौ, अब रे कितना बचेगा, यहाँ फिर से दो सौ बचेगा। आप दशमलव के बदले फिर जीरो देंगे तो हो जाएगा दो हज़ार, और चार सौ से दो हज़ार को भाग देंगे तो पाँच बार में कटेगा, चार सौ पच्चीस दो हज़ार, यानी ये पूरा पूरी कट गया। यानी कह सकते हैं कि अतः zero point eight two two five शांत है। क्या है, शांत। ये आपका क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा, है ना। तो ये क्वेश्चन नंबर एक को इस तरह से हम लोग भाग देंगे। क्वेश्चन नंबर एक टू तीन चार पाँच छः को इस तरह से भाग देंगे। इसी तरीके से भाग देंगे, इसमें ज़्यादा कोई भारी है नहीं, आराम से आपको भाग देने के बाद पता करना है पूरा पूरी कट जाएगा तो शांत है, अगर पूरा पूरी नहीं कटा रिपीटेड होगा तो वह अनुसानी पुनरावर्ती है। तो ये क्वेश्चन नंबर एक को इस तरह से हम लोग कंप्लीट किए। अब चलिए आपको हम क्वेश्चन नंबर टू को इजी तरीके से बताते हैं। तो चलिए देखते हैं अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू भी बहुत ही ईजी है, हालांकि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर में कहा गया दूसरा नंबर कि आप जानते हैं कि one by seven equal to zero point one four two eight five seven है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप बता सकते हैं कि two by seven comma two by three comma four by seven comma five by seven comma six by seven के दशमलव प्रसार क्या है? यदि हाँ तो कैसे? ध्यान से देखिए, ये वन बाई सेवन का मान ये इतना होता है, ये आपकी किताब में दिया गया है, कुछ संकेत भी दिया गया है। संकेत में कहा है कि जो भाग जब देंगे तो शेषफलों का ध्यान रखना है ना, संकेत वाला हम लिखे नहीं है। इसको बिना लंबा भाग दिए बिना, ये टू बाई जो सेवन है इसको इस तरह से बिना लंबा भाग दिए बिना आपको बताना है कि इसका मान क्या होगा। जिस प्रकार से एक बटे सेवन का मान जो दिया है ना, इस प्रकार से इस सब का मान बताना है, लेकिन बिना लंबा भाग दिए बिना इसको आपको बताना पड़ेगा, है ना। तो चलिए आपको हम बताने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर सॉल्यूशन कर लीजिएगा, है ना, उसके बाद देखिए हम अलग करते हैं। सबसे पहले वन बाई सेवन का मान जो दिया है इसको लिख लेते हैं zero point one four two eight five seven, ये वन पॉइंट सेवन का मान दिया गया है, एक क्वेश्चन में दिया गया है, है ना। अब आपको कहा है कि टू बाई सेवन, तो टू बाई सेवन का मान ज्ञात करना है।
बिना लंबा भाग दिए बिना। आप कोशिश कीजिए कि देखिए ये टू बाई सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए टू गुना वन बाई सेवन इसको हम लिख सकते हैं, क्योंकि दो गुना एक करेंगे तो दो और बाई सेवन का सेवन। अब कुछ नहीं करना है, आप देखिए ये टू का टू रखना है और वन बाई सेवन का जो मान है यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन में दिया है वन बाई सेवन का मान, क्या मान है zero point one four two eight five seven, ये वन बाई सेवन का मान है। देखिए ये टू का जैसे का तैसे रखें और ये वन बाई सेवन का मान यहाँ से यहाँ तक हम बैठा दिए, बैठा दिए। अब कुछ नहीं करना है, इसको सिंपल से आप गुना कर दीजिएगा, एकदम सिंपल से। देखिए गुना कीजिए, राइट हैंड साइड से गुना कीजिए, दो सती चौदह के चार आपका यहाँ पर हो जाएगा, दो पंजे दस और एक ग्यारह, दो अठी सोलह और एक सत्रह के सात, दो दूनी चार और एक पाँच, दो चौके आठ, उसके बाद दो एकम दो, दो एकम कितना हो जाएगा दो, है ना। उसके बाद यहाँ दो जीरो का जीरो और यहाँ एक अंक के बाद दशमलव इधर से, तो इधर से दे दीजिएगा एक अंक के बाद दशमलव। ये क्या हो गया आपका, खत्म हो गया इजी तरीके से। देखिए हम बिना लंबा भाग दिए बिना हम आपको बता दिए। सेम टू सेम इसको थ्री बाई सेवन को भी करना है, जैसे ये थ्री बाई सेवन आप इजी से कर लेंगे, इसको लिख सकते हैं थ्री गुना वन बाई सेवन और यहाँ थ्री का थ्री लिखेंगे और जिस प्रकार से यहाँ वन बाई सेवन का मान रखे हैं इस प्रकार से यहाँ भी हम वन बाई सेवन का मान रख देंगे। क्या जगह वन और zero point one four two eight five seven और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन सत्ते इक्कीस के एक, तीन पच्चे पंद्रह और दो सत्रह के सात, तीन अट्ठे चौबीस और और एक पच्चीस के पाँच, तीन दूना छः और दो आठ, तीन चौके बारह के दो, तीन एकम तीन और एक चार, दशमलव जीरो का जीरो, काम खत्म हो गया। इस प्रकार से चार बटे सात को भी हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं चार गुनी एक बटे सात, यहाँ चार गुनी देंगे और यहाँ वन बाई सेवन का मान बैठा देंगे zero point one four two eight five seven. अब इसको चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, चार सत्ते अट्ठाईस के आठ, चार पच्चे बीस और दो बाईस के दो हाथ में दो, चार अट्ठे बत्तीस और दो चौंतीस के चार हाथ बाकी तीन, चार दूनी आठ तीन ग्यारह के एक हाथ बाकी एक, चार चार सोलह और एक सत्रह के सात हाथ बाकी एक, चार एकम चार और एक कितना हो जाएगा पाँच, दशमलव का दशमलव और जीरो का जीरो, ये क्या हो गया खत्म हो गया। अब पाँच बटे सात को हम क्या करते हैं भाग देते हैं, इसको लिख सकते हैं पाँच गुनी एक बटे सात, क्योंकि पाँच एकम पाँच बटे सात। अब यहाँ पाँच का पाँच रहने देंगे और यहाँ हम वन बाई सेवन का मान बैठा देंगे one four two eight five seven. अब इसको गुना कर देते हैं, पाँच सत्ते पैंतीस के कितना हो जाएगा पाँच, हाथ में तीन, पाँच पच्चे पच्चीस और तीन अट्ठाईस के आठ, हाथ में दो, पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस के दो, हाथ में चार, पाँच दूना दस और चार चौदह के चार, हाथ में एक, पाँच चौके बीस और एक इक्कीस के एक, हाथ में दो, पाँच एकम पाँच दो सात, दशमलव और पाँच गुना जीरो करेंगे तो zero, zero point seven one four two eight five आपका आंसर। अब लास्ट बचा है छः बटे सात को, तो छः बटे सात को भी इस तरह से करेंगे, छः गुना एक बटे सात, तो यहाँ क्या करेंगे, एक बटे सात का हम मा-, मान रख देंगे, one four two eight five seven, zero point one होता है। अब इसको क्या करेंगे, गुना कर देंगे हम छः से, छः सत्ते बयालीस के दो हाथ में चार, छः पच्चे तीस और चार चौंतीस के चार हाथ में तीन, छः अट्ठे अड़तालीस और तीन इक्यावन के एक हाथ में पाँच, छः दूना बारह, बारह और पाँच सत्रह सात हाथ में एक, छः चौक चौबीस और एक पच्चीस के पाँच हाथ में दो, छः कम छः और दो कितना हो गया आठ, हाथ में कितना रहा जीरो। उसके बाद छः कम छः दो आठ हो गया, छः जीरो जीरो का जीरो। ये क्या हो गया, बिना लंबा भाग दिए बिना हम इस सब सारे को आप आपका आंसर हम बता दें। हालांकि आपके एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, ये टेंशन लेने की जरूरत है नहीं, है ना। आशा करते हैं कि क्वेश्चन नंबर एक को और क्वेश्चन नंबर टू को आप इजी तरीके से समझ गए होंगे। अगर कहीं पर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, वहाँ पर हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद लगा होगा तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहेगा। चलिए आप मिलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन नंबर के साथ, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।